हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel exchange 22 prediction में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लीजेंड लीग के मैच नंबर तीन के बारे में बात, जो कि दोस्तों southern superstar versus urban risers Hyderabad के मध्य ये जो मैच खेले जाने वाला है। तो उसकी हम लोग जो Exchange22 एप्लीकेशन प्रेडिक्शन के बारे में बात करने वाले हैं। एंड दोस्तों, बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड है, सारा पूरा पूरा देश डिसअपॉइंटेड है, क्योंकि इंडिया बहुत अच्छा खेली है, पूरे वर्ल्ड कप में अच्छा खेली है और एक आध दिन देखो सबका ख़राब आता है। नो डाउट ऑन पेपर या कैसे भी देख लो, इंडिया बस ऐसा डिक्लेयर था। मानो कि कोई स्क्रिप्ट ही लिखी गई है या बहुत सारे लोग पाकिस्तानी ऐसा बोले थे कि फिक्स है फिक्स है है ना? तो बस उतार चढ़ाव होता रहता है गेम में, बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड था मैं भी। बट अभी सोचा कि बस नया स्टार्ट करते हैं कि बहुत सारे अच्छे टूर्नामेंट्स भी आ रहे हैं। सो वर्ल्ड कप को तो मैं बिल्कुल भी अच्छे से कवर नहीं कर पाया था। बट अभी जो लीजेंड लीग वगैरह बची हुई है और इंडिया की सीरीज़ भी आ रही है, थोड़ा एक्साइटमेंट बढ़ेगा वर्ल्ड कप का बदला लेने वाला। तो और उसके बाद कबड्डी वगैरह, फिर मेंस बिग बैश लीग, मतलब अच्छे अच्छे टूर्नामेंट्स आ रहे हैं। सो ये सबसे पहले ये अपना टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना। पॉसिबिलिटीज़ पूरी है कि यहाँ पर आपको टेलीग्राम पर टॉस से पहले की इन्फो हो गई या टॉस के बाद का जो भी अपडेट वगैरह होगा, किसको बाय सेल करना है, और उस मैच से पहले भी जो हमारा एनालिसिस के थ्रू जो मेरे सिलेक्टेड प्लेयर्स रहेंगे, मैं आपको यहाँ पर जो प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूँगा। सो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। एंड दोस्तों, Exchange22 एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक आपको इस वीडियो के जो है वो मैंने कमेंट है उसमें कमेंट पिन करके रखा हुआ, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे आप लिंक पे प्रेस करके रेफर कोड लगाते हो तो आपको जो है सौ रुपये मिलेगा, जो कि हंड्रेड परसेंट आप यूज़ कर पाओगे, हंड्रेड परसेंट यूज़ कर पाओगे, जो कि डिपॉजिट वॉलेट में आएगा। उसके बाद जैसे ही के वाई सी ज़रूर करना है इस चीज़ में, अगर ये ग्रेब करना है ना के वाई सी कर लेना। और अगर आप रेफर कोड वगैरह लगाते हो और अगर फर्स्ट डिपॉजिट करते हो एक हज़ार रुपये का, तो उस केस में आपको दो सौ रुपये और एक्स्ट्रा डिपॉजिट में मिलेगा और पाँच सौ रुपये का बोनस मिलेगा, जो कि हाल ही के टाइम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस एप्लीकेशन पे आपका जीएसटी बिल्कुल भी नहीं लगेगा डिपॉजिट पे। तो सबसे बढ़िया बात है कि एक्सचेंज की तरफ मूव ऑन करो। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं प्लेयर्स के बारे में। दोस्तों ये सेम स्टेडियम ही थर्ड गेम में यूज़ होगा, मतलब लगभग सारे में तो मेरे को लग रहा है कि टूर्नामेंट्स इसी ग्राउंड पे ही होने वाले हैं, है ना। पांच मैचेस है शायद इस पे, हाँ पांच मैचेस है रांची वाले ग्राउंड पे। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो 228 बनाया था और उसके बाद जो सेकंड टीम आई तो उसने चेज भी कर दिया था, ये चार बॉल रहते हुए। सेकंड गेम की अगर हम बात करें, यहाँ पर एक सौ तिहत्तर बने थे और दूसरी टीम जो दस रन से हार गई थी। लगभग अगर इस एन एवरेज दोनों मैच की निकाले ना, तो ये जो ग्राउंड है ना वो बैटिंग को ज़्यादा सपोर्ट करता है। अब देखो ये चीज़ हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि जिस एप्लीकेशन पे हम प्ले करते हैं, जिसके हम प्रेडिक्शन करते हैं ना, उस एप्लीकेशन पे गेम का स्कोर का ही काम होता है। क्योंकि जिन एप्लीकेशन पे हम टीम वगैरह बनाते हैं ना, वहाँ पर तो मैटर नहीं करता रन वगैरह का, हाँ उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता, मैटर करता है वहाँ पर यह होता है कि कौन सा प्लेयर का सिलेक्शन रेट कितना है, क्योंकि लगभग ओपोनेंट वही लेके आते हैं या थोड़ा बहुत रिस्क लेना पड़ता है। बट यहाँ पर काम ही वो है, यहाँ पर कोई आपका ओपोनेंट नहीं है, ओपोनेंट आपका ये प्लेयर है। जैसे आप मैच खोलोगे ना, दूसरे एप्लीकेशन पे आपको ओपोनेंट नहीं पता लगता है, यहाँ पर आपका ओपोनेंट ये प्लेयर्स ओपोनेंट है। अब आपके हाथ में इसको सेल करो या बाय करो, आपको ग्राउंड का परफॉर्मेंस या पिच कैसी है, सब चीज़ मैटर करती है यहाँ पर। कितने एवरेज रन्स बनते हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा रन्स बनेंगे मतलब हमें वहाँ पर बाय करना है, सेल नहीं करना है। एक आध प्लेयर होगा जो सेल के लिए जाएगा। सो वो हमारे पे होता है कि कितना टफ या कितना हार्ड एनालिसिस हम कर पाते हैं, कितना कैपेबिलिटी हमारे में है कि हम इस पे सेल के लिए रिस्क ले पाएँ। तो इस गेम के लिए मैं आपके लिए तीन मैं जो है वो कैटेगरीज रखूँगा। सबसे पहले तो मैं सेफ़ वाली पे जाऊँगा कि ये प्लेयर जो है सेफ़ है। सेकंड जो होता है ना कि एक एवरेज या डिफरेंशियल पिक जिसको हम बोलते हैं, ठीक है ना, डिफरेंशियल पिक की अगर मैं बात करूँ तो वो हम ट्राई करेंगे। थर्ड जो होगी वो होगी हमारी रिस्की पिक। सो ये तीन पिक्स मैं आपको सजेस्ट करूँगा तीन कैटेगरीज के अंदर। आप थोड़ा सा अपने हिसाब से उस चीज़ को ट्राई कर लेना। कुछ मैं आपको रीजंस भी बताऊँगा क्या रीज़न है। अब देखो रेट, रेट हमेशा इंपॉर्टेंट करेगा। देखो हर कोई चाहता है कि बाय के लिए वो प्लेयर्स जल्दी से जल्दी अपने बाय के रेट के इक्वल पहुंचे और उसको डबल करे। तो उस केस का मतलब क्या हुआ कि जो प्लेयर्स का रेट जो है ना कम मिले तो उसको हमें जो है वो बाय करना है, और जिसका रेट थोड़ा हाई मिले सेल के अंदर, जो एक हमारे को लगे हाँ अफोर्डेबल रेट है, हम इसको सेल के लिए ट्राई करेंगे, रिस्क लेंगे। अगर वो थोड़ी तेज इनिंग खेलता है अच्छे स्ट्राइक रेट से, जैसे कि रोहित शर्मा वर्ल्ड कप में खेल रहे थे ना, तो वो बाय वाले को प्रॉफिट दे रहे थे ना वो सेल वाले को ज़्यादा लॉस दे रहे थे। चालीस पैंतालीस, चालीस पैंतालीस रन की इनिंग खेल रहे थे, पचास पचपन, पचास पचपन सेल में थे। मतलब ना तो बाय वाले को प्रॉफिट ना सेल वाले को प्रॉफिट। सो ऐसे प्लेयर्स लाइक उन पे आप रिस्क ले सकते हो सेल के लिए, उसको बोलते हैं अफोर्डेबल रेट। तो इस गेम के लिए affordable rate plus risk first of all, तो वो मेरे अकॉर्डिंग जो है वो मार्टिन गप्टिल है। अब मैं रीज़न बताता हूँ, रीज़न क्या है इसके पीछे, क्योंकि मार्टिन गप्टिल अब ये लीजेंड लीग है ना, जो रिटायरमेंट हो चुके हैं क्रिकेट के टच में नहीं है। मार्टिन गप्टिल तो अच्छे खासे टच में है क्रिकेट के, बट सामने जो बॉलिंग अटैक आने वाला है ना वो भी क्रिकेट के टच में है। मतलब ऐसा नहीं है कि सामने मार्टिन गप्टिल एक अच्छा प्लेयर और सामने बॉलर नहीं है तो, तो फिर सेल करना तो बेवकूफ़ी होता है। बट सामने वाली टीम एस की अगर मैं बात करूँ, इनके पास आप लोग देखो क्रिकेट के टच वाले बॉलर हैं। सबसे मेन जो जिस पे मेरे को ज़्यादा कॉन्फिडेंस है वो है Suranga Lakmal. First of all तो ये हो गया। उसके बाद अगर हम बात करें अपने अशोक डिंडा, जिनके अंदर सेम एनर्जी सेम वो मतलब अच्छा परफॉर्मेंस करने की काबिलियत रखते हैं। दो गेंदबाज तो ये हो गए पावर प्ले के, और जोहन बुथा जो कि अभी हाल ही में बीबीएल भी खेल रहे थे। सो ये तीन तगड़े गेंदबाज हैं जो कि स्ट्राइक कर सकते हैं अर्लियर। सो उस केस के अंदर मैंने थोड़ा सा रिस्क उठाया है यहाँ पर अपने मार्टिन गप्टिल पे। अब ये मेरी first of all risky pick आ गई। रिस्की पिक का मतलब ये होता है कि आप उतना ही इन्वेस्ट करो, अगर लॉस वगैरह हो भी जाए तो कोई फ़र्क ना पड़े, है ना, तो उतना ही रिस्क उठाओ। बाकी तो देखो जिसके पास ज़्यादा बैकअप है वो अपने हिसाब से इन्वेस्ट कर सकता है। सुरेश रैना थोड़े से इंपॉर्टेंट हो जाएंगे इस गेम के लिए, क्योंकि कुछ ओवर्स भी डाल सकते हैं। और असगर अफगान की अगर मैं बात करूँ, असगर अफगान का रेट कम है। मैंने एक चीज़ बोली है, जिनका रेट अभी देखो ये नामी प्लेयर अच्छे प्लेयर्स हैं, बॉलिंग भी कर सकते हैं बैटिंग भी कर सकते हैं। जिनका रेट लगभग अच्छे नामी प्लेयर है, अच्छे बैटिंग ऑर्डर पे आते हो, हिटर प्लेयर हो, चौबीस छब्बीस या अट्ठाईस या तीस तक भी होना, तो वो हमारे लिए अफोर्डेबल है बाय के अंदर। और सेल के अंदर अफोर्डेबल वो है जो छत्तीस से लेके चालीस बयालीस पैंतालीस, जो कि सिर्फ बैटिंग करता, लाइक गप्टिल अड़तीस पे है।
उसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ से तो और कोई बैट्समैन की अगर मैं बात करूँ स्पेशली तो यहाँ से मेरे को अच्छा नहीं लगा तो दूसरी टीम पे जाते हैं। दो तीन प्लेयर हैं जो कि मैंने अच्छे रेट्स पे फाइंड किए हैं, उनको आप ट्राई कर सकते हो। <clears throat> एक तो आप लोग जो है रोस टेलर के साथ जा सकते हो। देखो, जब मैं एनालिसिस करा था, इनका रेट छब्बीस था, छब्बीस बाईस था, अब तेईस पे आ चुका है। रोस टेलर इंपॉर्टेंट प्लेयर है, हिटर प्लेयर है, फील्डिंग वगैरह से भी पॉइंट दे सकते हैं। एरन फिंच थोड़े से इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं, क्योंकि ये कंसिस्टेंसी अभी इनकी कंसिस्टेंसी है। इंटरनेशनल क्रिकेट में इतनी ज़्यादा कंसिस्टेंसी नहीं थी, बट जैसे ही ये इन लीग्स वगैरह में आए थे, बीबीएल में भी इन्होंने जो है वो अपना फॉर्म पकड़ा था। 2022 का जो बीबीएल था उससे इन्होंने फॉर्म पकड़ा था। अब ये कंसिस्टेंसी से अच्छे परफॉर्मेंस कर रहे हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो गोस्वामी देखो ठीक ठाक है, बट मेरे को इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं है। और दूसरे मैं अगर बात करूँ जैस राइडर, दोनों को आप जो इक्वल शेयर्स में सेल कर सकते हो, ठीक है ना, इन दोनों को। बाकी अब्दुल रजाक की अगर मैं बात करूँ, इनको आप बाई ट्राई कर सकते हो, बॉलर है, एक दो विकेट भी, एक विकेट भी ले गए तो अपना तीन रुपये पर शेयर प्रॉफिट बना देंगे। बाकी अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो बूथा भी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, सुरंगा लकमल भी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे और अशोक डिंडा भी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। उपुल थरंगा की अगर मैं बात करूँ, देखो मेरे को इतनी ज़्यादा कोई वाइब्स नहीं आ रही है, बट कीपिंग सेक्शन में दिखाए गए तो थोड़ा सा मेरे को रिस्की लग रहे हैं। मनविंदर बिस्ला भी जो कीपिंग कर सकते हैं, फिर उस केस में ये प्योर बैट्समैन है। और एक आध गेम में देखो इनका स्पेशली अगर मैं बात करूँ जिस हिसाब से विकेट बिहेव कर रहा है, बट स्पेशली दोनों मैचेस के अंदर अगर आप चीज़ नोट करोगे, दो से तीन नंबर वाला प्लेयर या चार नंबर वाला प्लेयर में जो है वो फंस रहे हैं इस विकेट पे। या तो डेथ वाला बैट्समैन जो फिनिशर होता है वो अच्छा कर रहा है, जैसे कि इरफान पठान ने एक ताबड़तोड़ इनिंग खेली थी पैंसठ रन की, तो वो वैसे बैट्समैन चाहिए, या वो ओपनर्स अच्छा करते हैं। बाकी जो मिडिल फेज के बैट्समैन होते हैं वो फंसते ही फंसते हैं, तो उस केस में आप उस हिसाब से अपने प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हो। और स्टुअर्ट बिन्नी हिटर है, इरफान पठान ने जो काम किया था वो स्टुअर्ट बिन्नी भी कर सकते हैं, तो स्टुअर्ट बिन्नी पे थोड़ा सा फोकस रखना, इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाएंगे इस गेम के लिए। बाकी कप्पू गेदरा देखो थोड़ा इसकी ही लग रहे हैं, बाकी अगर इनकी टीम पहले बैटिंग है तो ट्राई कर लेना, क्योंकि विकेट कीपर है तो कुछ पॉइंट विकेट कीपिंग से भी दे जाएंगे। बाकी मेरे को कोई इतना अच्छा पिक नहीं लग रहा है। तो ये था अपना बाय सेल का। बाकी इस गेम मतलब दो गेम बीत चुके हैं, थोड़ा सा हाल सिचुएशन को देख लिया कि ग्राउंड का क्या सिचुएशन है। बाकी यूज़ थ्रू हो जाएंगे प्रेडिक्शन वीडियोस अगर रेगुलर बनाते हैं हम अपने लोग खेलना स्टार्ट करेंगे तो यूज़ थ्रू हो जाएंगे, सब चीज़ का हमें दे देना, क्योंकि जिस टूर्नामेंट को हम अच्छे से देखते हैं उसमें हम जो अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। सो बस अब बैक इन द फील्ड वापस से आ गए हैं। और अब बात कर लेते हैं अपन लोग प्रीमियम मल्टीबैगर की। प्रीमियम मल्टीबैगर में देखो स्टुअर्ट बिन्नी, फिंच और रैना, तीन को रखूँगा मैं। लगभग मैं एक चीज़ देख रहा था अपने, आप भी नोट करोगे, मैं मतलब अपने सात आठ वीडियो मैंने देखे थे, जिसमें से मैं जो प्रीमियम मल्टीबैगर के लिए दो या तीन ऑप्शन देता हूँ ना, वो लगभग सात आठ बार में से जो है छः बार काम करता है। इन एवरेज अगर दस मैच उठा ले तो आठ बार वो चीज़ काम करती है। ये चीज़ आप भी ट्राई कर लेना, कभी देखते रहना, क्योंकि मैं फ्री टाइम में जब मैं बीमार था तो मैं ये चीज़ देखता रहता था, अपने प्रोडिक्शन वीडियोज़ को देखता रहता था कि मैं क्या बोल रहा था, क्या कर रहा था, या कैसे मैंने जो है उसको एक्सप्लेन किया है ताकि यूज़र उसको अंडरस्टैंडिंग करें या नहीं करें। सो प्रीमियम मल्टीबैगर में मैंने ज़्यादा फोकस किया था, उस चीज़ में प्रीमियम मल्टीबैगर मेरा जो है लगभग दस में से आठ बार पास हो रहा है। तो इस चीज़ को भी आप नोट कर सकते हो। तो दोस्तों ये था आज का अपना प्रेडिक्शन वीडियो। अगर यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, एक अच्छा सा कमेंट भी कर सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।